गाजीपुर में प्रधानमंत्री ने महाराजा सुहेलदेव पर डाक टिकट किया जारी। पूर्वांचल में चिकित्सा सेवाएँ बढ़ाने के लिए गाजीपुर में मेडिकल कॉलेज का किया शिलान्यास। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वाराणसी में एक जनपद एक उत्पाद समिट का करेंगे उद्घाटन। कई योजनाओं की वाराणसी को देंगे सौगात। केंद्रीय कैबिनेट ने पॉक्सो एक्ट में संशोधन को दी मंजूरी। बच्चों के यौन शोषण पर किया फांसी प्रावधान। सरकार लाएगी National Commission for Indian System of Medicine bill. और पश्चिमी पवन के सक्रिय होने और लगातार पहाड़ों पर बर्फबारी के चलते ठिठुरा मैदानी इलाका। मौसम विभाग ने कहा अभी और बढ़ेगी ठंड। नमस्कार, मैं हूँ हेमेंद्र तोमर, समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज गाजीपुर में एक जनसभा को संबोधित किया। प्रधानमंत्री ने महाराजा सुहेलदेव राजभर पर एक डाक टिकट भी जारी किया। प्रधानमंत्री ने राजकीय मेडिकल कॉलेज गाजीपुर का शिलान्यास किया। प्रधानमंत्री ने कहा कि पूर्वांचल में चिकित्सा का हब गाजीपुर को बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि महाराजा सुहेलदेव हम सबके प्रेरणा स्रोत हैं और इतिहास को पुनर्जीवित करने के लिए महाराजा सुहेलदेव का स्मारक बनाया जाएगा, जिससे आने वाली पीढ़ियाँ इनका अनुसरण कर सकें।
साथियों, उत्तर प्रदेश में मेरे आज के प्रवास के दौरान आज पूर्वांचल को देश का एक बड़ा मेडिकल हब बनाने का, कृषि से जुड़े शोध का महत्वपूर्ण सेंटर बनाने और यूपी के लघु उद्योगों को मजबूत करने की दिशा में अनेक महत्वपूर्ण कदम उठाए जाएँगे। थोड़ी देर पहले ही गाजीपुर में बनने वाले नए मेडिकल कॉलेज का शिलान्यास किया गया है। आज यहाँ पूर्वांचल और पूरे उत्तर प्रदेश का गौरव बढ़ाने वाला एक और पुण्य कार्य हुआ है। पूरे देश के कोने-कोने का ये गौरव बढ़ाने वाले अवसर है। हर हिंदुस्तानी को अपना देश, अपनी संस्कृति, अपनी महापुरुष, उनकी वीरता का पुनः स्मरण कराने का एक पुण्य कार्य आज यहाँ हुआ है। महाराजा सुहेलदेव की शौर्य गाथा देश के लिए उनके योगदान को नमन करते हुए थोड़ी देर पहले उनकी स्मृति में पोस्टल स्टैंप जारी किया गया है। पांच रुपए की कीमत का ये डाक टिकट लाखों की संख्या में देश भर के पोस्ट ऑफिस के माध्यम से देश के घर घर पहुंचने वाला है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि हमने एक एक पैसे का सदुपयोग किया है और करोड़ों रुपए की योजनाएं गरीबों के लिए बनाई हैं, जिनका फायदा लोगों को मिल रहा है।
साथियों, 400 करोड़ रुपया 90 पैसे के बीमा से इन परिवारों से पहुंचा, उनके परिवारों को कितनी ताकत मिली होगी। साथियों, जब सरकारें पारदर्शिता के साथ काम करती है, जब जनहित स्वहित से ऊपर रखा जाता है, संवेदनशीलता जब शासन का स्वभाव होता है, तो ऐसे बड़े काम स्वाभाविक रूप से होते हैं। जब लक्ष्य व्यवस्था में स्थायी परिवर्तन होता है, तब ऐसे बड़े काम होते हैं।
प्रदेश में विकास के बहुत काम किए गए। चिकित्सा के क्षेत्र में कई मेडिकल कॉलेज बनाए गए हैं तथा एम्स स्थापित किए गए हैं। शिक्षा के क्षेत्र में भी कई विश्वविद्यालय स्थापित किए गए हैं। आजादी के सत्तर सालों में जो नहीं हुआ उसको इस सरकार ने करने का काम किया है।
मित्रों, हम सब जानते हैं कि इस देश में स्वास्थ्य सुविधाओं की क्या स्थिति थी और उत्तर प्रदेश किस बदहाल स्थिति में स्वास्थ्य सुविधाओं से गुजर रहा था। आजादी के बाद उत्तर प्रदेश में केवल तेरह मेडिकल कॉलेज सत्तर वर्षों में बने और अकेले विगत साढ़े चार वर्ष के दौरान आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश को तेरह मेडिकल कॉलेज मिले हैं। दो एम्स पर कार्य चल रहा है। बीएचयू का मेडिकल संस्थान एम्स के समकक्ष विकसित किया जा रहा है। अत्याधुनिक कैंसर संस्थान वाराणसी में बनने, बन करके तैयार होने की स्थिति में है। और यही नहीं, आदरणीय प्रधानमंत्री जी की प्रेरणा से उत्तर प्रदेश सरकार श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर एक चिकित्सा विश्वविद्यालय की स्थापना लखनऊ में करने जा रही है और साथ ही साथ तीन अन्य मेडिकल कॉलेजेस का निर्माण भी प्रदेश के अलग अलग जनपदों में हो रहा है। यानी आजादी के बाद सत्तर वर्षों में तेरह मेडिकल कॉलेज और आदरणीय प्रधानमंत्री जी की प्रेरणा और उनके आशीर्वाद से चार वर्ष में उत्तर प्रदेश के अंदर सत्रह मेडिकल कॉलेज और विश्वविद्यालय की स्थापना चिकित्सा, शिक्षा के साथ साथ स्वास्थ्य की बेहतर सुविधा की दृष्टि से उत्तर प्रदेश के नागरिकों को प्राप्त हो रहा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में कई अहम निर्णय लिए गए। मंत्रिमंडल ने पॉक्सो एक्ट को लेकर भी कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए, जिसके तहत पॉक्सो में यानी कि छोटी उम्र के बच्चों के साथ जो दुष्कर्म के मामले होते हैं उसमें फांसी का प्रावधान तो सरकार पहले ही कर चुकी थी, लेकिन अब बच्चों के खिलाफ अलग अलग धाराओं के तहत जो सेक्सुअल ऑफेंसेस होते हैं, वह यौन अपराध होते हैं, उन्हें लेकर अब सजा का दायरा बढ़ा दिया गया है।
बच्चों को सेक्सुअल हमले से बचाया जाए, इसलिए हम section 4, 5, 6, 9, section 14, 15 and section 42 इन सबों में बहुत बदलाव कर रहे हैं। इन सबों में हम लोगों ने पूरे ये दंड के अवधि को बढ़ाया है। द पनिश जो बच्चों के साथ बाकी जो अननेचुरल ऑफेंसेस होते हैं उसको भी काफी मजबूत किया गया है।
केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में यह फैसला भी लिया गया कि सरकार National Commission for Indian System of Medicine Bill 2018 लाएगी। इसके लिए सामान्य प्रवेश परीक्षा होगी। इस बिल में शिक्षकों के हित भी देखे जाएँगे।
हम लोगों ने एक National Commission for Indian System of Medicine Bill 2018 इसको हम लाएँगे और इसमें <clears throat> अलग अलग बोर्ड बनेगा। एजुकेशन ऑफ आयुर्वेदा, उनानी, सिद्धा, सोवा रिग्पा, दो इस सब के लिए अलग अलग बोर्ड बनेंगे। जो दो इसमें महत्वपूर्ण बात है, इसके लिए हम कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन कराएँगे।
अन्य महत्वपूर्ण फैसलों में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सात पीएसयू व अपना आईपीओ लाने के प्रस्ताव को भी मंजूरी दे दी है।
अभी तक इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसिन में थिंग्स वेर एडहॉक, तो अब एक इसके लिए कॉमन एडमिशन परीक्षा होगी और उसके बाद ही आप लाइसेंस आपको मिलेगा प्रैक्टिस करने के लिए। और टीचर्स की एलिजिबिलिटी का भी इसमें ध्यान रखा है इस बिल में, ताकि टीचर भी एलिजिबल होकर टीचर बने।
सात पीएसयू होंगे।
वाराणसी में प्रधानमंत्री दीनदयाल हस्तकला संकुल में एक जिला एक उत्पाद के क्षेत्रीय सम्मेलन में हिस्सा लेंगे। इस दौरान बुनकरों और हस्तशिल्पियों के साथ प्रधानमंत्री का संवाद भी होगा।
अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दीनदयाल हस्तकला संकुल में एक जिला एक उत्पाद कार्यक्रम के सम्मेलन में हिस्सा लेंगे। वो इस दौरान लगाए गए स्टॉलों का अवलोकन करने के साथ बुनकरों और हस्तशिल्पियों के साथ संवाद भी करेंगे। कार्यक्रम में पूर्वी उत्तर प्रदेश के 11 जिलों के हस्तशिल्प कलाकार भाग लेंगे। प्रधानमंत्री के आगमन को लेकर यहाँ के स्थानीय शिल्पकारों में काफी उत्साह है।
प्रधानमंत्री जी आएंगे, सरकार के देन से हम लोग कुछ आगे बढ़ेंगे और काम हम लोग का बहुत पीछे जा रहा था, प्रोत्साहन मिल रहा है, प्रोत्साहन मिलेगा तो आगे हम लोग बढ़ेंगे।
माननीय प्रधानमंत्री के आशीर्वाद से ये जो है धीरे धीरे हम लोग प्रोग्रेस पर जा रहे हैं और ये बढ़ावा मिल रहा है हम लोगों को।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में काम कर रही केंद्र सरकार की योजनाओं का ही नतीजा है कि स्थानीय स्तर पर तैयार हो रहे उत्पादों को अब अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिलने लगी है।
एकदम उत्साहित है कि अगर वो आए, अगर उनकी थोड़ी सी नजरें इनायत भी हो जाएगी तो शायद ब्लॉक को जो हम उम्मीद करते हैं कि इस काम को जितना बढ़ावा मिलना चाहिए वो जरूर बहुत मिलेगा।
वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना का उद्देश्य स्थानीय लोगों के कौशल को बढ़ाना और राज्य के छोटे शहरों और छोटे जिलों से स्वदेशी व्यवसाय, शिल्प और उत्पादों की पहुंच बढ़ाना है।
सरकार ने पृथ्वी की निचली कक्षा में भारतीय मानव अंतरिक्ष यान क्षमता प्रदर्शित करने वाले गगनयान कार्यक्रमों को मंजूरी दे दी है। गगनयान कार्यक्रम के तहत तीन लोगों को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। ये लोग कम से कम सात दिन तक अंतरिक्ष में रहेंगे। कैबिनेट ने गगनयान के दस हजार करोड़ रुपए की राशि को मंजूरी दी है। इसमें टेक्नोलॉजी विकास, लागत, विमान हार्डवेयर प्राप्ति और आवश्यक ढांचागत तत्व शामिल हैं। इसके साथ ही सरकार ने 2022 तक इसे भेजने का लक्ष्य रखा है। इस गगनयान प्रोजेक्ट के सफल होने पर इंसान को अंतरिक्ष में भेजने वाले देशों में भारत चौथा देश बन जाएगा। कैबिनेट मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह ने बस्ती जिले के कप्तानगंज में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र का लोकार्पण किया। बस्ती जिले के प्रभारी मंत्री ने कहा कि एनएच 28 पर बना यह अस्पताल लोगों को दवा कराने में सुविधाएं देगा। साथ ही आए दिन हो रही दुर्घटना में घायल होने वाले व्यक्तियों का तुरंत इलाज यहां हो सकेगा। इस अस्पताल में एक्सरे छोड़कर पर्याप्त सुविधाएं मौजूद हैं।
आज मोदी जी की सरकार है कि उनको वापस लेकर आना, चाहे वो अगस्ता वेस्टलैंड में क्रिश्चियन मैकेन हो, चाहे विजय माल्या हो, इन सबको जो वापस लाने का कार्य किस कोई कर रहा है वो मोदी जी कर रहे हैं। लूट के भगाया आपके समय के लोग हैं, उनको वापस लाके उनकी जो देश की जनता की कमाई थी वो वापस लाने का कार्य मोदी जी कर रहे हैं।
मुजफ्फरनगर में प्रदेश के औद्योगिक विकास एवं ज़िले के प्रभारी मंत्री सतीश महाना ने कहा कि 2022 तक देश के प्रत्येक व्यक्ति के पास अपना घर होगा। महाना ने पीएम आवास योजना में बने 1100 परिवारों के मुखियों को मकान की चाबी सौंपी। उन्होंने स्वयं सहायता समूह की 50 महिलाओं को मुद्रा योजना के अंतर्गत सिलाई मशीनों का वितरण भी किया। मंत्री ने इस अवसर पर ज़िले में 10 करोड़ 44 लाख की योजनाओं का लोकार्पण किया।
विचार था कि हर व्यक्ति के सर के ऊपर एक छत होनी चाहिए। शहरी क्षेत्र के अंतर्गत 1100 ऐसे आवासों का आवंटन आज इस कार्यक्रम के माध्यम से हुआ है। मुझे लगता है कि जितनी बड़ी संख्या में शहरी क्षेत्रों में और ग्रामीण क्षेत्रों में प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत आम लाभार्थी को मकान मिले हैं, शायद देश की आज़ादी के बाद का ये बहुत बड़ा इतिहास होगा कि जितने अभी तक मिले थे उससे ज़्यादा अब हमारी सरकार के अंतर्गत मिले।
एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत लखनऊ में राष्ट्रीय एकता शिविर का आयोजन किया जा रहा है। एनसीसी द्वारा आयोजित इस 10 दिवसीय शिविर में उत्तर प्रदेश के सभी जिलों और पूर्वोत्तर के राज्यों के लगभग 600 कैडेट हिस्सा ले रहे हैं। इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य विभिन्न गतिविधियों के माध्यम से लोगों के बीच राष्ट्रीय एकता का संदेश प्रेषित करना है। इसी क्रम में आज संवाद प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें देश भर से आए छात्र छात्राओं ने हिस्सा लिया। कर्नल एस के मिश्रा ने बताया कि प्रतियोगिता के ज़रिए सहभागियों में एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत आपसी संवाद बढ़ाना है।
यहाँ पे हम एक भारत श्रेष्ठ भारत प्रोग्राम कंडक्ट कर रहे हैं, उसके लिए कैंप चल रहा है। ये कैंप दस दिनों का है और इस कैंप में नेशनल इंटीग्रेशन के थीम के ऊपर बहुत सारे कार्यक्रम कराए जा रहे हैं, जिनमें से एक डिबेट भी है, यानी कि वाद विवाद प्रतियोगिता। इसमें बच्चे नॉर्थ ईस्ट ग्रुप से, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्टरेट से और यूपी डायरेक्टरेट से भाग ले रहे हैं, जिसमें टोटल 12 ग्रुप से हैं। दो ग्रुप नॉर्थ ईस्ट के हैं और 10 ग्रुप यूपी डायरेक्टरेट के हैं। बच्चे वाद विवाद प्रतियोगिता कर रहे हैं और इसमें अपने अपने तरफ की अपनी दलील रख रहे हैं।
देश की पहली हाईटेक और 180 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलने की क्षमता वाली इंजनलेस ट्रेन 18 आज सुबह प्रयागराज जंक्शन पहुँची। ट्रेन को कुंभ के दौरान इलाहाबाद से नई दिल्ली स्टेशन के मध्य चलाए जाने की संभावना है। हालाँकि आज इस ट्रेन को नई दिल्ली से वाराणसी के मध्य चलाया जाएगा। ट्रेन 18 को दोनों दिशाओं से 130 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलाया जाएगा।
बताते हैं कि सीआरएस ने इस ट्रेन को वर्तमान में 130 किलोमीटर प्रति घंटे से चलाने की अनुमति दी है। मार्च के बाद यह ट्रेन 160 से 200 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलाई जा सकती है। इस सेक्शन में सिग्नल अपग्रेडेशन के कार्य चल रहे हैं। ट्रेन 18 में कुल 18 कोच लगाए गए हैं। इसमें दो कोच एग्जीक्यूटिव श्रेणी के हैं। ट्रेन के सभी कोचों में सीसीटीवी कैमरे लगे हैं। इमरजेंसी की स्थिति में यात्री ट्रेन के पायलट से बात कर सकेंगे। इस हाईटेक ट्रेन में घुमावदार कुर्सियाँ भी लगी हैं। संगम तट पर लगने वाले सदी के सबसे बड़े महापर्व कुंभ मेले की शुरुआत त्रिवेणी के पवन धरती पर 15 जनवरी मकर संक्रांति से हो रही है। इसी कड़ी में आज निरंजनी अखाड़े ने मेला क्षेत्र में भूमि पूजन के बाद आज धर्म ध्वजारोहण किया। मान्यता यह है कि कोई भी शुभ काम करने से पहले भूमि पूजन किया जाता है और उसके बाद आवंटित की गई जमीन पर तमाम अखाड़े ध्वजा लगाते हैं। जब तक कुंभ रहेगा, यह निशानी के तौर पर बंधा रहेगा।
आज हमारे श्री पंचायती निरंजनी अखाड़ा और पंचायती श्री आनंद अखाड़ा का धर्म ध्वजा का धर्म ध्वजा थी। धर्म ध्वजा जो हम लोगों के छावनी प्रवेश में होने से पहले धर्म ध्वजा स्थापित की जाती है, धर्म का प्रतीक है। आज से हमारे छावनी का जो है तंबू इत्यादि लगना शुरू हो जाएगा और दो तारीख को तो हमारे छावनी प्रवेश होगा। आज से हमारे जो अष्टकौशल महंत होते हैं, जब धर्म ध्वजा खड़ी होती है तो उस महंत जो है जब तक छावनी प्रवेश नहीं होगा तब तक इस छावनी क्षेत्र में नहीं आते हैं। हमारे अखाड़ा द्वार का ये नियम रहता है, जो अष्टकौशल महंत है वो अब दो तारीख को ही छावनी प्रवेश करेंगे, देवताओं के साथ भाला इत्यादि के साथ छावनी प्रवेश करेंगे।
बुलंदशहर के स्याना हिंसा में 3 दिसंबर को हुई हिंसा के दौरान इंस्पेक्टर सुबोध सिंह की हत्या चार पाँच लोगों ने घेर कर की थी। पुलिस की माने तो बलवाइयों ने पहले इंस्पेक्टर के सिर पर कुल्हाड़ी से हमला कर घायल किया था। बाद में प्रशांत नट ने गोली मारकर हत्या कर दी थी। पुलिस की माने तो हत्या के समय जॉनी, राहुल, डेविड के साथ प्रशांत भी मौजूद था। पुलिस दावा कर रही है कि उसके पास सुबोध हत्याकांड को लेकर वीडियो फुटेज व कुछ चश्मदीद गवाह भी हैं।
अभी इसकी एसआईटी जांच कर रही है और हम चूँकि इन्वेस्टिगेशन चल रहा है इसलिए हर चीज़ इन्वेस्टिगेशन में क्या चल रहा है उसको सबको बताया नहीं जा सकता, डिस्क्लोज नहीं किया जा सकता। लेकिन इसमें प्रशांत नट गिरफ्तार किया गया है और जिसने गोली मारी थी उसके साथ चार पाँच लोग और भी थे जो वीडियो से भी स्पष्ट है और हमारे पास आई विटनेसेस भी हैं, उन्होंने भी बताया है, मौके पे वो हैं भी वहाँ पे और पूरी क्राइम सीन को रिक्रिएट किया गया है, तो सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर कट बताई हैं। इसमें और भी एविडेंसेस हमारे पास है जिनको सभी को इकट्ठा किया जा रहा है, कई फोरेंसिक की रिपोर्ट्स है और तमाम चीज़ें हैं।
राज्य के ग्राम्य विकास राज्य मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह ने राजभवन अगरतला में त्रिपुरा के राज्यपाल कप्तान सिंह सोलंकी से भेंट कर उन्हें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की ओर से प्रयागराज कुंभ 2019 हेतु आमंत्रित किया। इस अवसर पर उन्होंने त्रिपुरा के राज्यपाल को शॉल ओढ़ाकर सम्मानित भी किया। साथ ही कुंभ का लोगो एवं कॉफी टेबल बुक सहित प्रचार साहित्य भी भेंट किया। ग्राम विकास राज्य मंत्री ने अगरतला में ही एक प्रेस वार्ता कर मीडिया को प्रयाग कुंभ 2019 की तैयारियों व व्यवस्थाओं के संबंध में भी विस्तृत जानकारी दी। इसी प्रकार राज्य के वित्त मंत्री राजेश अग्रवाल ने चंडीगढ़ में हरियाणा के राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य से भेंट कर उन्हें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की ओर से प्रयागराज कुंभ 2019 हेतु आमंत्रित किया। इस अवसर पर उन्होंने हरियाणा के राज्यपाल को शॉल उड़ाकर सम्मानित किया, साथ ही कुंभ का लोगो एवं प्रचार साहित्य भी भेंट किया। आस्था की नगरी तीर्थराज प्रयाग में जनवरी 2019 में लगने वाले कुंभ मेले के महत्वपूर्ण स्नानों को दूरदर्शन एवं आकाशवाणी सीधे लाइव प्रसारण करेगा। साथ ही कुंभ में होने वाली तमाम महत्वपूर्ण खबरों को भी दिखाएगा, जिससे कुंभ मेले को घर बैठे दूरदर्शन एवं आकाशवाणी रेडियो के माध्यम से आम जनता देख सके। प्रसारण से संबंधित तैयारियों का जायजा लेने के लिए दूरदर्शन महानिदेशक सुप्रिया साहू ने कल प्रयागराज में एक बैठक की, जिसमें प्रयागराज दूरदर्शन व आकाशवाणी और लखनऊ दूरदर्शन समाचार एवं आकाशवाणी के अधिकारियों तथा इंजीनियरों ने भाग लिया। श्रीमती साहू ने कुंभ में होने वाले मुख्य स्नान पर्व के साथ ही सामाजिक भजन, कीर्तन सहित तमाम खबरों को प्राथमिकता के आधार पर दिखाए जाने के निर्देश दिए।
प्रोग्राम की तैयारी हो गई है जिसमें कि कुंभ मेले में, मेला क्षेत्र में जितनी भी एक्टिविटीज होंगी उनको लोगों तक व्यापक तरीके से पहुँचाने के लिए हमारी क्या तैयारी है उसकी भी समीक्षा की गई। और अभी सूचना और प्रसारण मंत्रालय के अंदर जितने भी मीडिया विंग्स हैं, स्पेशली दूरदर्शन और आकाशवाणी प्रसार भारती, हम तैयार हैं सारी जानकारी लोगों तक पहुँचाने के लिए। सोशल मीडिया को हमने काफी एक्टिवेट करने की समीक्षा की आज और ये डिसीजन लिया गया है कि जो भी हमारा लाइव टेलीकास्ट होगा या जो भी टेलीकास्ट हम करेंगे कुंभ मेला के बारे में, चाहे वो आकाशवाणी हो या दूरदर्शन हो, उसको हम लाइव स्ट्रीम करेंगे यूट्यूब तक, ताकि लोगों तक व्यापक तरीके से पहुँचाया जाए। इसके अलावा ट्विटर पर, फेसबुक पर और इंस्टाग्राम पर भी लोगों तक सारी जानकारी पहुँचाने के लिए भी तैयारी की जा रही है।
आजमगढ़ ज़िले में संस्कृति व लोक कला के आदान प्रदान के लिए एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम के तहत चार दिवसीय रंग महोत्सव का कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है, जिसका उद्घाटन जिलाधिकारी शिवाकांत द्विवेदी, सगड़ी से विधानसभा सदस्य वंदना सिंह व अन्य संभ्रांत विशिष्ट जनों ने किया। इस चार दिवसीय रंग महोत्सव में देश के चौदह से अधिक प्रांतों के लोक कलाकारों ने अपने लोक कला के माध्यम से लोगों को मंत्रमुग्ध कर, कर दिया। रंग महोत्सव के आयोजक श्री विश्वकर्मा ने बताया कि एक भारत श्रेष्ठ भारत की धारणा धारणा लिए इसमें देश के कई राज्यों के कलाकार अपनी संस्कृतियाँ लेकर इस महोत्सव में आते हैं, जो अपने नाटकों और लोक नृत्यों के माध्यम से अपने कार्यक्रमों को मंच पर रखते हैं और अपनी संस्कृति से देश की एकता और अखंडता को मज़बूत करते हैं।
रंग महोत्सव का कार्यक्रम बहुत ही अच्छा है, ये करते हैं और साथ ही बहुत बड़ा संदेश देते हैं आतंकवाद के खिलाफ, सांप्रदायिकता के खिलाफ, और साथ ही ये संदेश देते हैं आपसी भाईचारे के लिए, भ्रातृभाव के लिए और राष्ट्रीय एकता और अखंडता के लिए। ये कार्यक्रम बहुत ही सराहनीय है और इसके आयोजक विश्वकर्मा जी को मैं बधाई देता हूँ और जो इसमें पार्टिसिपेंट हैं उनको भी मैं हार्दिक शुभकामना बधाई देता हूँ।
मजदूरों और ऐसे असहाय लोग जिनके बच्चे शिक्षा से वंचित रह जाते हैं, उनको मथुरा के एक सामाजिक कार्यकर्ता शिक्षित करने का काम कर रहे हैं। नन्हे मुन्ने बच्चों को शिक्षा देने और समाज की मुख्य धारा में जोड़ने का कार्य सामाजिक कार्यकर्ता सतीश चंद्र शर्मा अपनी पत्नी के साथ कर रहे हैं। वह स्कूलों में एडमिशन और होमवर्क के लिए तीन सेंटरों में निःशुल्क शिक्षा, कपड़े, जूते, मोजे भी मुहैया करा रहे हैं। उनका सपना बच्चे शिक्षित, स्वस्थ, सुरक्षित एवं खुशहाल बचपन हो, यही सामाजिक कार्यकर्ता सतीश चंद्र का सपना एवं संकल्प है। बच्चों के अधिकारों के कार्य एवं अन्य सामाजिक बुराइयों के खिलाफ वह अभियान चलाए हुए हैं। बच्चों को शिक्षा के साथ साथ खेलकूद, स्वच्छता एवं स्वास्थ्य के बारे में भी जागरूक किया जा रहा है। बच्चों के लिए समय समय पर निःशुल्क दंत एवं स्वास्थ्य शिविरों का आयोजन सेवाभावी डॉक्टर्स की मदद से कराया जा रहा है। इनके justice for children street school सेंटरों पर पढ़ने वाले बच्चे पढ़ लिखकर भविष्य में टीचर, डॉक्टर, नर्स, वकील, पुलिस एवं सेना में भर्ती होकर राष्ट्र एवं समाज की सेवा करने का सपना सजोए हुए हैं।
ऐसे बच्चों को जो शिक्षा से वंचित हैं विभिन्न कारणों से, जागरूकता के अभाव में और गरीबी के कारण, तो ऐसे बच्चों को हम justice for children street school के नाम से यहाँ संचालित कर रहे हैं। और तीन सेंटर्स हमारे हैं यहाँ, गोपाल नगर में है, अवधपुरी में है और एक ट्रांसपोर्ट नगर में है। ऐसे बच्चों को जो शिक्षा से वंचित हैं, जो भिक्षावृत्ति करते हैं, कबाड़ा बीनने का काम करते हैं और इनके परिवार वालों को शिक्षा का महत्व नहीं मालूम है, जो झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं और गरीब तबके के लोग हैं, ऐसे बच्चों को उनकी काउंसलिंग करते हैं, उनके परिवार वालों की काउंसलिंग करते हैं और उन बच्चों को शिक्षा के लिए प्रेरित करते हैं। साथ ही इन बच्चों को स्कूलों में प्रवेश कराते हैं, जिससे कि शिक्षा की मुख्यधारा से जुड़े।
सर हमें खिला खिलाने ले जाते हैं स्कूलों में एडमिशन करवाते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की आयुष्मान योजना से गाजियाबाद जनपद में लगभग साठ हजार परिवारों को लाभ मिलने जा रहा है।
मैं।
इसमें प्रत्येक परिवार को पांच लाख रुपए का लाभ दिया जाएगा। योजना का लाभ मिलने के बाद किसी को आंखों से दिखाई देने लगा है तो किसी के कूल्हे का प्रत्यारोपण होने के बाद वह सही सलामत चलने फिरने लगा है। जनपद में इस योजना से कितने ही लोगों की जीवन शैली में बदलाव आ गया है। एक लाभार्थी ने कहा कि मैं पेशे से मजदूर हूं और पहले मुझे दिखाई नहीं देता था, लेकिन ऑपरेशन के बाद मुझे दिखाई देने लगा है। उसके लिए सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं, क्योंकि गरीब आदमी के पास इतने बड़े अस्पताल में महंगा उपचार कराने के लिए इतना बजट नहीं होता है। पश्चिमी पवन के सक्रिय होने और पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी के चलते मैदानी इलाकों में ठंड बढ़ रही है। बढ़ती सर्द हवाओं के साथ समूचे उत्तर भारत में ठंड का असर है। राजधानी में शुक्रवार को दो दिन में हल्की धूप के बावजूद ठिठुरन रही। राजधानी में दिन का न्यूनतम तापमान पांच दशमलव चार डिग्री तक पहुंच गया। बढ़ते ठंड और कोहरे से रेल यातायात बुरी तरह प्रभावित हुआ है। जम्मू से लखनऊ आने वाली अर्चना एक्सप्रेस 16 घंटे लेट पहुंची, जबकि किसान एक्सप्रेस सहित आधा दर्जन ट्रेनें अपने निर्धारित समय से घंटों लेट रही। पटना कोटा एक्सप्रेस और न्यू फरक्का एक्सप्रेस अचानक रद्द कर दी गई। 106 के स्कोर पर आठवें विकेट के रूप में ऋषभ पंत के आउट होने के साथ ही भारतीय कप्तान विराट कोहली ने दूसरी पारी घोषित कर दी। पंत ने 33 रन का योगदान किया। वहीं ऑस्ट्रेलिया के लिए पेट कमिंग्स ने 6 विकेट लेने में सफलता पाई। अंत में प्रमुख समाचार एक बार फिर। गाजीपुर में प्रधानमंत्री ने महाराजा सुहेलदेव पर डाक टिकट किया जारी। पूर्वांचल में चिकित्सा सेवाएं बढ़ाने के लिए गाजीपुर में मेडिकल कॉलेज का किया गया शिलान्यास। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वाराणसी में एक जनपद एक उत्पाद समिट का करेंगे उद्घाटन। कई योजनाओं की वाराणसी को देंगे सौगात। केंद्रीय कैबिनेट ने पॉक्सो एक्ट में संशोधन को दी मंजूरी। बच्चों के यौन शोषण पर किया फांसी प्रावधान। सरकार लाएगी National Commission for Indian System of Medicine bill. और पश्चिमी पवन के सक्रिय होने और लगातार पहाड़ों पर बर्फबारी के चलते ठिठुरा मैदानी इलाका। मौसम विभाग ने कहा अभी और बढ़ेगी ठंड। इसी के साथ समाचार समाप्त हुए। नमस्कार।